तो रोज ये सारी एक्टिविटीज करने वाला हूं, तो सबको ही लग रहा है। लेकिन जैसे ये खत्म होता है फिर हम सब लोग भूल जाते हैं, और ये रोज होता है। इसलिए ये रोज आपके साथ ना हो। ये मत सोचिए कि सुबह का क्लब सिर्फ उन लोगों के लिए जो वेट कम करना चाहते हैं, सिर्फ उनके लिए नहीं है। जो लोग अपनी जिंदगी को ट्रांसफॉर्म करना चाहते हैं उन लोगों के लिए है। तो अगर आप चाहते हैं अपनी जिंदगी को ट्रांसफॉर्म करना तो मिस मत कीजिए। सुबह आइए, उठिए। आज आपको बहुत बड़ी वीडियो भी दिखाई है सुबह उठने के फायदे क्या हैं। और अगर आपसे उठा नहीं जाता तो आपके अकाउंटेबिलिटी पार्टनर हैं हम। सुबह सुबह आपके फोन पे मैसेज आता है कि हम जग गए हैं, आ जाओ, क्लब के अंदर एंटर हो जाओ। आपके बहुत सारे सीनियर लीडर्स हैं जो आपको बार बार मैसेज करते होंगे कि जल्दी से आओ, एंटर करो। तो आपको ऑलरेडी अकाउंटेबिलिटी पार्टनर मिला हुआ है। और शुरू शुरू में अगर आपको लगे ना ऐसा कि मेरे को परेशानी हो रही है, तो किसी एक पर्सन को फोन करके जरूर एक रात पहले बता दो कि मुझे लगातार पांच दिन तुमने सुबह मिस कॉल करना है या कॉल करना है जब तक मैं उठूं नहीं। एक दूसरे के साथ आप टचअप कर सकते हो, क्योंकि कुछ दिन लगेंगे, मुश्किल लगेगा, उसके बाद हैबिट बन जाएगी। और जब हैबिट बन जाएगी तो फिर आपको जिंदगी खूबसूरत लगने लगेगी। जिनको बहुत ज्यादा पेन्स रहती हैं, खास करके जिनको डीजनरेटिव चेंजेस हो जाते हैं। डीजनरेटिव चेंजेस मतलब कि अब हड्डियां कमजोर हो गई हैं, क्योंकि ना तो कोई सप्लीमेंट खाया, ना तो कोई न्यूट्रिशन खाया, परेशानी तो चलती रही सारा दिन सारा जीवन। तो उसमें क्या होता है, हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। उसमें क्या करना है, सबसे आसान तरीका ना, आप जो भी खाना खा रहे हो, जो भी न्यूट्रिशन खा रहे हो, बहुत सारे लोग हैं यहाँ पे हम बोलते हैं हमने तो इतने सालों से कैल्शियम खाया फिर हमारी हड्डियां कैसे कमजोर हो गई। हो सकता है आपने कैल्शियम तो खाया है बट वो आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो रहा है कि नहीं हो रहा पता नहीं है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि आपका मेटाबॉलिज्म अच्छा नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि आपको जो मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है वो तो कुछ कर ही नहीं रहे हो। तो सिर्फ कैल्शियम खाने से भी कुछ नहीं होगा। मेटाबॉलिज्म को हमेशा अच्छा रखने के लिए आप जो भी न्यूट्रिएंट्स खा रहे हो आपकी बॉडी में एब्जॉर्ब हो जाए, उसके लिए आपको हमेशा ही, मतलब आज नहीं कल नहीं, हमेशा ही चार्ज्ड पानी पीना चाहिए। मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट्स आए हैं उसके साथ। इतने सारे हमारे पेशेंट्स, खास करके पेन्स के पेशेंट में तो हमें बहुत खूबसूरत रिजल्ट मिले हैं। कोई ऐसा पेशेंट नहीं होता कि जिसको हमने वाटर एनर्जी पैड दिया है और उसको पेन्स में रिलीफ ना हो, क्योंकि ये आपकी बॉडी में जमे हुए टॉक्सिन को बाहर निकालता है। मेंटल टॉक्सिन को तो हम मॉर्निंग मिरेकल क्लब के अंदर निकाल देते हैं, जो फिजिकल टॉक्सिन जमा होता है उसको निकालने के लिए वाटर एनर्जी पैड का पानी पियो और छोटी वाली जो बेल्ट है उसको बांधो।
उसको फुल डे बाँध लो, आपका पेन गायब हो जाएगा। मेरे पापा को अभी लास्ट मंथ बहुत ज्यादा सिवियर वाला में, तो बिल्कुल हिल ही नहीं रहा था, इतना बुरा हाल, और मतलब बिल्कुल मूव ही नहीं कर पा रहे थे, पूरा पूरा इस पोर्शन तक दर्द था। तो दो दिन के बाद मैं घर गई, तो दो दिन से फोन पे बात हो रही थी, बोल रहे थे दर्द है दर्द है, और मुझे भी ध्यान नहीं रहा, उनके पास वाटर एनर्जी पैड मैट्रेस सब है, मुझे भी ध्यान नहीं रहा उनको बोलना कि आप बेल्ट बाँध लो। तो हुआ क्या, दो दिन बाद मैं घर गई तो मेडिसिन तो दे के देखा तो बेल्ट नहीं बांधी हुई थी। तो मैंने बोला पापा वो बांधी नहीं, तो बोलते वो मुझे ध्यान ही नहीं रहा। तो बेल्ट बांधी, दो दिन मैं उनके पास रही और दर्द बिल्कुल गायब हो गया। अभी लास्ट टाइम जब मैं गई वहाँ उनके पास, तो मैंने पूछा, मैं क्या पापा वो दर्द कैसा है, कहते हाँ वो तो गायब हो गया। मतलब दो तीन दिन के अंदर वो दर्द चला गया। वो डायबिटिक है, आप सबको पता है, मैंने बहुत बार शेयर किया है। तो उनका यूरिक एसिड जब बढ़ जाता है तब ऐसी पेन्स आती हैं, लेकिन उसको भी रिलीव कर दिया सिर्फ बेल्ट बांधने से। इतने मिरेकुलस रिजल्ट्स हैं, ऐसे हर घर में है, ऐसे हर घर में रिजल्ट है, बट जब तक हम करें ही नहीं तो फिर कैसे होगा। और एक बहुत ही वरदान वाली अगर मैं बात बताऊँ ना, बहुत ही बड़ा वरदान है, वो है शलाकी। किसी भी पेशेंट को दे दो आप शलाकी, उसको रिजल्ट आएगा ही आएगा। पीना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि थोड़ी कड़वी है, फॉक्सिलिव डाल के पी लो, फॉक्सिलिव मीठा है तो टेस्ट भी अच्छा बन जाता है और एब्जॉर्ब भी हो जाती है इजीली। तो तीस एम एल शलाकी डाल लो, दो चम्मच फॉक्सिलिव डाल लो, पानी में घोल के पी लो। दिन में तीन टाइम पेन किलर भूल जाओगे। जिसका पेन किलर चल रहा है ना, दो टाइम तीन टाइम, जरूरत ही नहीं है। और अगर आपको ज्यादा पेन नहीं है तो दिन में एक टाइम सुबह ले लो बस उठ के, कोई स्टिफनेस नहीं रहेगी, कोई पेन नहीं रहेगी शलाकी के साथ। इतनी वंडरफुल मेडिसिन है, इतनी वंडरफुल। और मैं कहना चाहूँगी जिनको भी नीज का प्रॉब्लम है ना, घुटनों का प्रॉब्लम है, ग्लूकोजामाइन के इतने मिराकुलस रिजल्ट्स लिए हैं हमने। आप ग्लूकोजामाइन जरूर दीजिए, जरूर दीजिए। अगर नी का प्रॉब्लम आया है ना, ग्लूकोजामाइन हंड्रेड परसेंट दीजिए। मेरे मदर को बहुत ज्यादा नीज का प्रॉब्लम था, मैंने बहुत सारे पेशेंट्स का तो ठीक किया ही है। आपका सबसे बड़ा चैलेंज पता है क्या होता है, आप अपने परिवार को अगर ठीक कर पाओ ना, वो मुझे लगता है कि एक डॉक्टर के लिए बहुत बड़ी बात होती है। क्योंकि परिवार ठीक नहीं होता, क्योंकि वही होता है ना, उन्होंने सब बातें तो माननी नहीं होती, सब बातें तो करनी नहीं होती, तो सबसे बड़ा चैलेंज भी वही होता है।
लेकिन उन्होंने ग्लूकोजामाइन प्रॉपरली लिया। उनको नीज में इतना प्रॉब्लम होने लग गया था कि थोड़ा भी चलते थे तो दर्द होती थी, और आज वो कितना भी काम कर लेते हैं उनके घुटने में दर्द नहीं होता। और अभी उन्होंने तो अपनी पूरी सबकी सब सहेलियों को रेकमेंड करना शुरू कर दिया हुआ है। अपने लेवल पे ही वो मंगाते हैं, अपने लेवल पे ही वो भेजते हैं, क्योंकि उनको फर्क पड़ा है ना। शलाकी और ग्लूकोजामाइन, ये दो चीजों से उनको फर्क पड़ा है। वो अपने लेवल पे ही सबको अपनी, क्योंकि सबका एज ग्रुप सेम है, सबको घुटने का प्रॉब्लम, कमर का प्रॉब्लम सबको बना होता है, तो शलाकी और ग्लूकोजामाइन सबको देते हैं वो। अगर आपके पास ऐसा कोई पेशेंट है उसको जरूर स्टार्ट कराएं, एक बार रिजल्ट लेके देखिए कैसा लगता है। लेकिन ये सब चीजों के साथ अब होगा क्या, जब आप ट्रीटमेंट देते हो ना तो पूछते हैं कब तक लेना पड़ेगा, तो हम बोलते हैं छह से आठ महीने लेना पड़ेगा। अब आठ महीने के बाद अगर प्रॉब्लम आ जाए फिर, फिर क्या करेंगे? उसके लिए एक तो सबसे पहले वाटर एनर्जी पैड रेगुलर रखना है, उसका पानी पीना बहुत जरूरी है। दूसरा, अपने स्ट्रेस को रिलीज आउट करना बहुत जरूरी है, क्योंकि स्ट्रेस तो आठ महीने बाद फिर भी आएगा, तब आप तो दवाई भी नहीं खा रहे होगे, फिर क्या करेंगे? फिर ऐसा लगेगा कि मैम ने तो बोला था आठ महीने का ही कोर्स होता है, फिर क्यों खाना पड़ रहा है? उसके पीछे अब यहाँ पे इसका क्लिनजिंग करना बहुत जरूरी है, इसको नहीं साफ करोगे तो फिर हो जाएगा, क्योंकि अभी मैंने बताया अस्सी परसेंट केसेस में दर्दों का प्रॉब्लम सिर्फ और सिर्फ स्ट्रेस की वजह से है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, रोज मॉर्निंग मिरेकल क्लब के अंदर आना है। देखिए अगर आप मॉर्निंग मिरेकल क्लब में नहीं आ रहे हैं ना, तो अगर आप ये बोलेंगे ना कि मैं बाकी सब कुछ करता हूं लेकिन मेरे पास सुबह आने का टाइम नहीं है, तो आप सच में नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आधा घंटा निकालना किसी के लिए भी मुश्किल नहीं है। फिर आप नहीं कर रहे हैं, फिर आप डीप ब्रीदिंग नहीं कर रहे हो, आप एक्सरसाइजेज नहीं कर रहे हो, आप विजुअलाइजेशन नहीं कर रहे हो, क्योंकि अगर आपके पास आधा घंटा निकालने के लिए नहीं है। और अगर ऐसा हम नहीं कर रहे अपने जीवन के अंदर आज, तो फिर कल तक तो प्रॉब्लम और, और बढ़ जाएंगी ना। बहुत जरूरी है इसको। ये मत सोचिए वहां पे सिर्फ वेट लॉस के लिए आते हैं लोग, पूछ के देखिए जो लोग आते हैं, कितने लोग हैं उनका वेट तो चालीस किलो है, वो वेट बढ़ाने के लिए आते हैं, ऑलरेडी होंगे आज के सेशन में भी, वो वेट बढ़ाने के लिए आते हैं। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। अपने आप को हमेशा हेल्दी करने के लिए आना, हमेशा, और सिर्फ हेल्दी ही नहीं, अपने माइंड को रिलैक्स करने के लिए। और कभी भी मास्टर क्लास मिस नहीं करना है, कभी भी।
बहुत सारे लोगों का जो फिजिकल पेन्स है ना, उसको रिलीज आउट किया है सिर्फ मास्टर क्लास ने, बहुत सारे लोगों का, क्योंकि आपके अंदर एकदम से जॉय आ जाता है, खुशी आ जाती है, वो हार्मोन्स नहीं बनते जिनकी वजह से पेन होती है, तो अपने आप ही बॉडी हीलिंग में लग जाती है। मैं सबसे इतना जरूर कहना चाहूंगी, आपका एज ग्रुप कुछ भी हो, चाहे आप सत्रह अठारह साल के हो, चाहे आप एटी प्लस हो, कुछ भी एज हो, सब लोगों को एटीन प्लस को कैल्शियम और vitamin D as a supplement लेना चाहिए। ये मैं आप सबको कहना चाहूंगी। और क्योंकि हम एक माध्यम से एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हैं और यहाँ पे मुझे लगता है कि सबको ये बात कहनी चाहिए। अभी आ, किसी ने डाला कि फीवर में आ, हल्का सा फ्रैक्चर है, ठीक है, ये क्या है, ये सब सीन्स क्या है, ये कैसे बनते हैं? हमने अपनी जिंदगी के अंदर न्यूट्रिशन नहीं खाया है। जब हम न्यूट्रीमैक्स खाने के लिए बोलते हैं, जब हम नोनी प्लस पीने के लिए बोलते हैं, तो पहला इंसान ये देखता है कि मुझे कोई प्रॉब्लम हो तब तो शुरू करें, लेकिन ये आपके लिए न्यूट्रिशन है, ये पहले लेना है आपको बीमार होने से पहले, आपको बाद में तो करना ही पड़ेगा ना, पहले लेना है। और कैल्शियम और विटामिन डी, ये दो चीजें ऐसी हैं जो आफ्टर 18 इयर्स आपको स्टार्ट कर देना चाहिए। और अगर आप 30 प्लस 40 प्लस हैं, अगर आप अभी भी नहीं ले रहे हैं तो आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स आने वाली हैं आने वाले समय में, इसका ध्यान रखिएगा। फिर एकदम से अगर फ्रैक्चर हुआ, एकदम से दर्दें शुरू हुई, तो फिर उसका आ, अब जो उसका कारण है वो ये मत समझिएगा कि ऐसा कुछ कर दिया मैंने या मेरे से कुछ गलती हो गई या मैंने काम ज्यादा किया या कुछ भी किया। आपके अंदर न्यूट्रिशन की कमी है, उसको पूरा करना है, तो उसको रेगुलरली लेना है। और वाटर एनर्जी पैड कभी बंद नहीं करना है, कभी बंद नहीं करना है। तो जो लोग आज नए आए हैं, जो फर्स्ट टाइम सेशन के अंदर आए हैं, अगर आप वाटर एनर्जी पैड के बारे में ज्यादा जानना चाहते हो, ये कैसे आपकी बीमारियों को बढ़िया करता है, उसको आपके शरीर से बाहर निकालने में मदद करता है, तो इसका ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे है, आप गो थ्रू कर सकते हैं। वहां से आप यूट्यूब चैनल का लिंक मांग सकते हैं। मैं कोशिश करती हूँ अभी आपको उसको आ, सब्सक्राइब करने के लिए मैं आपको लिंक अभी दे देती हूँ ताकि आप उसको सब्सक्राइब कर सकें। और इसी के ऊपर सबका सब वीडियोस पड़ी हैं ऑलरेडी, हमारे पिछले जो सेशंस हैं पेन्स को लेकर वो हैं सब। इसको ना कॉपी करके आप किसी को भेज दीजिए, क्योंकि आप जब उसको भेज देंगे ना लिंक को तो आपके पास वो सेव हो जाएगा। तो ऐसे किसी कॉन्टैक्ट को भेजिए जहां पे आप उसको बाद में जाके दोबारा देख सकते हैं। तो मैंने आपको लिंक अभी सेंड किया है, यहाँ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन को भी ऑन कीजिए, क्योंकि बहुत सारी वीडियोस का तो हम लिंक आपको भेज भी नहीं पाते।
तो आपको पता भी नहीं चलता कि वो वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। इसमें सब की सब वीडियोस आप ही के लिए हैं, आप ही के लिए। तो हम सारा दिन कुछ ना कुछ यूट्यूब पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे देखते रहते हैं। ये वाला मटेरियल जरूर देखिए, बाकी सब आप देखते रहे, आपकी चॉइस है। ये वाला मटेरियल जरूर देखिए, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इसके अंदर जो भी वीडियोस डाली गई हैं वो देखिए, वो आप ही के लिए हैं। और इसी के अंदर वो वीडियो है वाटर एनर्जी पैड की डिटेल वीडियो है। प्रोडक्ट्स डिटेल के अंदर जाएंगे तो प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसके अंदर आप देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे। मैं जो बात कर रही थी आपको मास्टर क्लास के बारे में, तो अभी लास्ट वीक हमें कल के दिन में यानी कि थर्सडे, लास्ट थर्सडे हमें वो मास्टर क्लास मिला था। और जिन, जिस पर्सन ने वो मास्टर क्लास हम सबके लिए होल्ड किया था उन्हीं को मिलने का मौका है कल। हालांकि वो आपसे मिलने आएंगे ये बताने के लिए आप सक्सेस कैसे हो सकते हैं। तो अगर आप उनको मिलना चाहते हैं, जिस तरह से मैंने अपनी जिंदगी के अंदर बदलाव किया, उनकी बातें बताई हुई समझकर उसको इम्प्लीमेंट करना, करना शुरू किया, तो लाइफ के अंदर ड्रास्टिक चेंज आया। बहुत सारे फियर्स निकल गए माइंड से, बहुत सारे ब्लॉक्स निकल गए माइंड से। अगर आप भी ऐसा करना चाहते हैं और अपने सक्सेस को आसान बनाना चाहते हैं तो कल का सेशन आप जरूर अटेंड कीजिए, कल का सेशन आप जरूर अटेंड कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. जो लोग सुबह के क्लब के अंदर आना चाहते हैं वो लोग रजिस्टर कर सकते हैं। आपको जिसने इनवाइट किया है उनसे एक बार बात जरूर कीजिए, उनसे इनविटेशन जरूर मांगिए कि अगर आप भी सुबह वाले क्लब के अंदर आना चाहते हैं तो जरूर आए। और एक बात जरूर कहूंगी, अब आज मैंने बोला है तो इसलिए कल मत आना, इसलिए आना कि आपको रेगुलर आना है। बहुत सारे लोग हैं जो आज मोटिवेटेड हो जाएंगे, सुबह आएंगे और उसके बाद फिर नहीं आएंगे। एक दिन आने से कुछ नहीं होगा, आपको लगातार आना है। अपने आप के साथ कमिटमेंट कीजिए। चार दिन पांच दिन मुश्किल लगेगा, उसके बाद मुश्किल नहीं लगेगा। तो आप लगातार आइए। ऑलरेडी 53 पार्टिसिपेंट्स रोज होते हैं वहां पे, तो अभी 91 मैं देख पा रही हूँ, आप में से 53 लोग होते हैं, बाकी के 40 पीछे नहीं रहना चाहते, उनको भी बराबर आना है रेस में। तो पीछे मत रहिए, आइए अपनी जिंदगी को ट्रांसफॉर्म कीजिए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. मिलते हैं कल रात को 8 बजे सर के सेशन में, आपको अपनी सक्सेस को आसान बनाने के स्टेप्स बताने आ रहे हैं। तो अब तब तक के लिए थैंक यू सो मच।